हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम live देखने वाले हैं कि bank of baroda के नए डेबिट कार्ड या ATM कार्ड का pin कैसे बनाया जाता है। ATM में चलने से पहले अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो कि आपके बैंक अकाउंट से लिंक है उसको साथ रख लें, क्योंकि उस पर ओटीपी आने वाली है जिसकी मदद से हम आगे pin generate करने वाले हैं। साथ ही आप अपना अकाउंट नंबर भी नोट करके रख लें, क्योंकि pin generation के दौरान अकाउंट नंबर भी एंटर करने को कहा जाता है। हम bank of baroda के ATM पर पहुंच चुके हैं, तो सबसे पहले अपने ATM कार्ड को ATM मशीन के कार्ड रीडर में इंसर्ट करें। कार्ड इंसर्ट करने के बाद ये कार्ड को रीड करना शुरू कर देता है। उसके बाद एक नया इंटरफेस देखने को मिलता है जिसमें आपसे लैंग्वेज चूज करने को कहा जाता है। तो इस जगह मैं इंग्लिश लैंग्वेज को चूज कर रहा हूँ। लैंग्वेज पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें कुछ ऑप्शंस दिखाए जाते हैं। तो इस जगह सेट या रीजनरेट pin वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपका बैंक अकाउंट नंबर एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप जल्द से जल्द अपना अकाउंट नंबर एंटर करें, क्योंकि ये पेज कुछ सेकंड के लिए ही रहता है। यदि आप अकाउंट नंबर एंटर करने में ज्यादा टाइम लगा देंगे तब आपका ट्रांजैक्शन कैंसिल हो जाएगा, इसलिए जल्द से जल्द इस जगह आप अपना अकाउंट नंबर एंटर करें। अकाउंट नंबर एंटर करने के बाद करेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। करेक्ट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें दोबारा से अकाउंट नंबर एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह भी अकाउंट नंबर एंटर करें। अकाउंट नंबर एंटर करने के बाद करेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। करेक्ट पर क्लिक करते ही ट्रांजैक्शन प्रोसेस होना शुरू हो जाता है। उसके बाद एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप उसी मोबाइल नंबर को एंटर करें जिसका नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो। तो मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद करेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। करेक्ट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपको ओटीपी एंटर करने को कहा जाता है। साथ ही आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेज दी जाती है। तो इस जगह आप अपने मोबाइल नंबर पर आए हुए ओटीपी को एंटर करें। ओटीपी एंटर करने के बाद करेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। करेक्ट पर क्लिक करते ही ट्रांजैक्शन प्रोसेस होना शुरू हो जाता है। उसके बाद एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे pin एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप अपने डेबिट कार्ड के लिए जो चार अंकों का pin बनाना चाहते हैं उसे एंटर करें। pin एंटर करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें सेम pin को री एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह भी आप चार अंकों के सेम pin को री एंटर करें। pin री एंटर करते ही ट्रांजैक्शन प्रोसेस होना शुरू हो जाता है। ट्रांजैक्शन कंप्लीट होते ही ATM के स्क्रीन पर pin चेंज सक्सेसफुली का एक पॉपअप शो होता है, अर्थात आपका ATM pin बनकर तैयार हो चुका है। इसके साथ ही ATM मशीन का कार्ड रीडर ब्लिंक करना शुरू कर देता है। इसका मतलब यह होता है कि अब आप अपने ATM कार्ड को बाहर निकाल सकते हैं। अब आपने सक्सेसफुली अपने ATM कार्ड के लिए चार अंकों का pin बना लिया है। अब आप इस चार अंकों के pin की सहायता से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, अर्थात पैसों की निकासी कर सकते हैं या आप ATM मशीन में होने वाले सारे प्रकार के ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आपका कुछ और भी डाउट हो तो कमेंट जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।